आजकल हम पता नहीं कैसी मानसिकता के बीच रह रहे हैं, जो इंसान ही इंसान और जानवरों का दुश्मन बनता जा रहा है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो सिर्फ अपनी मर्जी के लिए, अपनी कुछ देर की खुशी के लिए किसी को इतना दुख पहुंचा देते हैं कि उन्हें एहसास तक नहीं होता कि सामने वाला किस दर्द में होगा। हाल ही में ऐसा ही कुछ मामला सामने आया है उत्तरी केरल के मलप्पुरम जिले से, जहां एक शर्मसार कर देने वाली घटना सामने आई है। यहां पर कुछ लोगों ने मिलकर एक गर्भवती हथनी को विस्फोटक भरा अनानास खिला दिया। इस अनानास को खाने के बाद हथनी की हालत बुरी तरीके से बिगड़ गई और वो काफ़ी जख्मी हो गई। इस बेजुबान जानवर की मजबूरी ऐसी थी कि वो ये भी नहीं बता सकती थी कि उसे कितना दर्द हो रहा है और अपने इसी दर्द को कम करने और शायद मौत के आगोश में समा जाने के लिए हथनी जाकर पानी में खड़ी हो गई। जानकारी के मुताबिक हथनी गर्भवती थी और खाने की तलाश में वो शहर की ओर आई थी, जहां कुछ लोगों ने उसे विस्फोटक से भरा अनानास खिला दिया, जिसके विस्फोट के चलते उसका जबड़ा बुरी तरीके से फट गया, उसके दांत भी टूट गए और वो बुरी तरीके से घायल हो गई। अपने इस दर्द को कम करने के लिए हथनी नदी के पानी में खड़े होकर बार-बार पानी पी रही थी ताकि वो अपने दर्द को कुछ राहत दे सके। हथनी लगातार तीन दिन तक इस पानी में खड़ी रही ताकि उसे कुछ आराम मिल सके, लेकिन आखिरकार वो अपने आप को नहीं बचा पाई और उसकी मौत हो गई। शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को जो एक बेजुबान जानवर की मदद करने की जगह उसे अपने मनोरंजन का जरिया बना रहे हैं और इस कदर अपने मनोरंजन को खुद पर हावी कर चुके हैं कि उन्हें इस हथनी की जान की भी परवाह नहीं थी। हथनी के साथ जैसे ही ये घटना हुई, उस बेजुबान जानवर के अंदर बसी मानवता को देखिए, जो शायद आज का मानव भूल चुका है। वो घायल थी, कराह रही थी, चाहती तो गांव में किसी को नुकसान पहुंचा सकती थी, लोगों की जान की दुश्मन बन सकती थी, लेकिन उसने ये सब ना करते हुए वहां से चले जाना उचित समझा और नदी के पानी में खड़े होकर खुद की जान बचाने की कोशिश करती रही। वन विभाग तक जब इसकी सूचना पहुंची तो हथनी को रेस्क्यू करने के लिए टीम वहां पहुंची, लेकिन वो उसे रेस्क्यू नहीं कर पाए और आखिरकार हथनी ने दम तोड़ दिया। एक वन अधिकारी ने हथनी की फोटो के साथ एक भावनात्मक पोस्ट लिखते हुए ये जानकारी दी है। हथनी के साथ ये कृत्य किसने किया ये अभी सामने नहीं आया है, लेकिन शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को जो एक बेजुबान जानवर को इस कदर नुकसान पहुंचा रहे हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.